इस वीडियो में आप लोगों को नीरत चोपड़ा के बारे में सब कुछ जानने को मिलेगी डिटेल्स में नीरत चोपड़ा की हाइट, एज, गल्फरेंड, फैमिली, बायोग्राफी और भी बहुत कुछ इस वीडियो में आप लोगों को जानने को मिलेगी तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में नीराच चोपड़ा का निकनेम है नीजू और प्रोफेशन से वो जैवलिन थ्रोवर एंड जूनियर कमिशन ओफिसर है फिजिकल स्टार्ट के बारे हम बात की चाहें तो हाइट है उनका 180 सेंटिमीटर जोके फीट में होता है फाइफ फीट 11 इंच और दोस्तों उनका वेट है 86 केजी और आई कलर है ब्लाक और हेर कलर है ब्लाक और उनके कोच के बारे हम बात की चाहें तो उनके कोच है गैरी कलवर्ट और नसीम एहमद कलॉस बार्टोनीज वार्नर डेनियल्स यूडब्यूई होन परसनल कोच है उनके राजकुमार जोके आर्मी कोच है और दोस्तों उनको बहुत सारा मेडल्स मिल चुका है गोल्ड मेडल उनको मिला 2016 साउथ एसियन गेम्स इन ग्वाहाती इंडिया और 2016 में मिला व्ल्ड यूटन्टी चैंपियन्शिप इन बाइड गोस्जेड पोलांड 2017 में एसियन चैंपियन्शिप इन भुगनेश्वर इंडिया में मिला और 2018 कमन वेल्थ गेम्स इन गोल्ड कोस्ट अस्टेलिया में मिला 2018 में सोटे विले अथलेटिक्स मीट इन सोटे विले राउन फ्रांस में मिला 2018 में सेवो गेम्स इन लापिन लाथी फिनलेंड और 2018 में एसियन गेम्स इन जर्टा एंड पालेंबैंग इंडोनेसिया में मिला 2021 में उनको टोक्यो ओलम्पिक्स 2020 में मिला और सिल्फर मेडल गून को मिल चुका है 2016 अशियन जूनियर चैंपियंशिप इन होची मिन सीटी वियत्नाम में मिला 2017 में एसियन ग्रांड प्रिक सीरीज इन जिन्हुआ चाइना में मिला और 2017 में Asian Grand Prix Series in Jagshing, China में मिला 2018 में Offenberg Speechware, Spear War Meeting in Offenberg, Germany में मिला Bronze Medal उनको मिला 2017 में Asian Grand Prix Series in Taipei, Taiwan में मिला उनके records की बारे में बात की जाओते हो 2018 में National Record of 88.6 मीटर Mark at the Asian Games में किये है और 2021 में National Record of 88.7 मीटर Mark at the Indian Grand Prix में किये है और दोस्तों, उनके awards और honors की achievements की बारे में बात की जाए तो 2017 में Hindustan Times Top 30 Under 30 awarded by Captain Amarinder Singh से मिला और 2018 में Arjuna Award मिला उनको 2020 में उनको विसिष्ट सेवा मेडल वी एसम मिला और 2021 में Sports Star ASS Awards Sportsman of the Decade Track and Field का मिला दोस्तों, नीरच चोपड की personal life के बारे में बात की जाए तो उनके date of birth है 24 December 1997, Wednesday के दिन पैदा हुए और age as in 2021 में उनको 24 years हुआ है और birth place है उनका खंडरा विलेज पानीपत डिस्टिक्ट हर्याना स्टेट में हुआ है और दोस्तों, नैचनल्टी से वो इंडियन है home town उनका खंडरा विलेज पानीपत डिस्टिक्ट हर्याना है और college and university के बारें बात की जाए तो DAV college चंदिगड से किये हैं और पुरुक्षेत्रा यूनिवस्टि हर्याना से किये हैं education qualification है उनका graduation correspondence और ethnicity है वो रोर मराथा और food habit vegetarian turn है और non vegetarian भी है और दोस्तों marital status के बारें बात की जाए तो वो अभी unmarried है दोस्तों उनके father का नीम है सतीश कुमार चोपड़ा जो के work as a farmer है mother का नीम सरोज देवी है और दोस्तों उनके two sister है जो के एक का नीम संगीता है और दूसरे का नम सरीता है दोस्तों फेबरेट्स गेम है उनका javelin thrower जैन जिलेजनी और दोस्तों फेबरेट्स सिंगर है उनके राजिंद्र खरकिया एंड केडी फेबरेट्स फिल्म है रोकी सिरीज फेबरेट्स एक्टर है अक्षे कुमार और दोस्तों बर्शुल गेम है फेबरेट्स में उनका javelin master 2 brothers in arms and asphalt nira chopra is an Indian athlete who presents India in the Javelin throw he is ranked a junior commissioned officer and subedar in the Indian army he lives in a joint family with more than 17 other members in panipathli rana In his childhood, he used to be a chubby kid and used to wear a white kurta pajama. His village, people used to call him serpents. In an interview, when he was asked how he developed an interest in the javelin, he replied, As an obese child at the age of 11, I weighed 80 kilos. To get into shape, I visited the Panipat Stadium during vacations. My pocket money was about 30, and many days I did not even have money for a glass of juice. I traveled by boss for about 17 kilometers to reach the stadium and returned with my uncle who worked at Panipat City. Although I was running to sit with, I did not particularly enjoy it. I used to stand at some distance and watch my senior Javier, who has represented Haryana in javelin practice. One day at his best, I tried the javelin. I discovered I could throw it far and the realization helped me regain my self-esteem. Hello, friends. So, I am very interested in the video. If you don't like it, if you want to know more about it, then you can search for Google. If you want to know more about it, then you can search for it. Then you will know many more about it. If you want to know more about it, then you will know more about it. करके बिल आइकोन भी प्रेस करतीजे दोस्तों